2025 आ चुका है और एवरी टाइम जब भी किसी एक यूजर्स को प्रॉब्लम होता है तो वो यूट्यूब पे सर्च करता है प्रॉब्लम का सोल्यूशन और फाइंड करता है कि भाई रिसेंटली कोई नया वीडियो आया हो, क्योंकि उससे ये आइडिया लगता है कि भाई ये अभी काम कर रहा है, यानी मेरे फ़ोन पे भी काम कर रहा है। लेकिन वही one year two year three year पहले वाले वीडियो रिजल्ट आते हैं तो उस पर विश्वास थोड़ा कम होता है कि भाई पुराना वीडियो है, क्या पता आज के टाइम में नए टेक्नोलॉजी पे वो काम करे या ना करे, तो इसलिए थोड़ी सी कन्फ्यूजन होती है। तो इन कन्फ्यूजन को दूर करने के लिए मैं सोचा कि क्यों ना जो कुछ भी Xiaomi के ऊपर मैं वीडियोस देता हूँ उन्हें एक बार फिर से रिफ्रेश कर दिया जाए और उसके बाद नए टॉपिक पे काम किया जाए, ताकि अगर आप सर्च करो तो आपको लेटेस्ट वीडियो मिले, लेटेस्ट मेथड मिले, जिससे आपको कोई भी कन्फ्यूजन ना रहे और आप आसानी से उसे फॉलो करके अपने फ़ोन की प्रॉब्लम को ठीक कर पाओ। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपके पास कोई भी Redmi, Poco या Xiaomi का डिवाइस है, उसको आप अपग्रेड, डाउनग्रेड या बैक टू स्टॉक आना चाहते हो या कस्टम ROM flash करना चाहते हो या बूट लोडर को लॉक या बूट लोडर को रीलॉक करना चाहते हो तो कैसे करना है वो मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा। मैंने कई सारी चीज़ें नाम लिए, लेकिन इन सभी का प्रोसेस सिर्फ एक है। ऐसा नहीं कि चार पांच चीज़ें नाम लिया है तो चार पाँच का चार पाँच अलग अलग होगा तो वीडियो लॉन्ग होगा, नहीं, सबका प्रोसेस एक है, बस टाइटल अलग अलग हो जाएगा। पहला बैक टू स्टॉक, दूसरा stock ROM flash, तीसरा डाउनग्रेड, चौथा अपग्रेड या फिर पांचवा बूट लोडर को रीलॉक। ये सब कुछ बस एक सिंगल प्रोसेस में होगा, बस आपको वीडियो को पूरा ठीक से देखना, समझना और सुनना है। तो चलिए आज के वीडियो को शुरू करते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे मैंने पोको का एक डिवाइस ले रखा है। आपके पास कोई सा भी Xiaomi, Redmi या पोको का मॉडल हो, प्रोसेस सेम होने वाला है। और ये सेम मेथड आप अपने ओल्डर डिवाइस जो कि MIUI पे रन कर रहा है या फिर नया डिवाइस जो कि Xiaomi के HyperOS पे रन कर रहा है, दोनों के लिए सेम होने वाला है। ठीक है, तो मैं आपको दिखाता हूँ। ऑलरेडी यहाँ पे मेरा फ़ोन के अंदर stock ROM डाला हुआ है जो कि अभी रन कर रहा है हमारा, ये है 1.0.2, जो कि मैं ब्राइटनेस थोड़ा सा कम कर लेता हूँ, आपको दिख जाएगा। ओके, ये रहा। और अपडेट भी एक यहाँ पे आया हुआ है, बट मैं यहाँ पे डायरेक्ट इस अपडेट नहीं करूँगा, यहाँ पे stock ROM को flash करके दिखाऊंगा, इंस्टॉल करके दिखाऊंगा ईजी वे में, और अपने फ़ोन के ओएस को अपग्रेड करके हुए। ये सेम प्रोसेस डाउनग्रेड, लॉक वगैरह जो कुछ भी बताया उस पर फॉलो कर सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं। इस प्रोसेस में सबसे पहला काम क्या होता है कि आपके फ़ोन का बूट लोडर अनलॉक होना चाहिए। अगर आपने नहीं अनलॉक कर रखा है तो पहले यूट्यूब पे देख के अनलॉक कर लेना, क्योंकि पहला स्टेप है, इसके बाद ही आपको ये आगे का मेथड फॉलो कर पाओगे, अदरवाइज कुछ नहीं कर पाओगे अगर अनलॉक नहीं है तो। अनलॉक है तो दूसरा स्टेप ये होगा कि आपके फ़ोन के अंदर जो भी इंपॉर्टेंट डेटा है सभी का बैकअप ले लेना, क्योंकि इस मेथड में आपका डेटा डिलीट हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है ना, तो अगर नहीं करते तो ये डिलीट हो जाएगा, तो ये चीज़ ध्यान में रखना। ये दो हो गए। अब तीसरा क्या करना है, आपको एक पीसी की ज़रूरत पड़ेगी, तो आप अपने फ्रेंड्स का या कहीं से भी पीसी का जुगाड़ कर लो और उसमें कुछ फाइल आपको DOWNLOAD करनी पड़ेगी। उसके लिए आप अपने फ़ोन पे ही DOWNLOAD करके पीसी में मूव कर सकते हो या डायरेक्ट पीसी पे भी सर्च कर सकते हो।
जैसे कि आपका जो भी डिवाइस है उसका मॉडल आपको टाइप करना है। जैसे कि मेरे पास पोको है, मैं यहाँ पे पोको का नाम टाइप कर दिया, आपके पास जो भी है वो टाइप कर देना। उसके बाद आपके डिवाइस के लिए अगर लेटेस्ट अवेलेबल है HyperOS तो आपको हाइपर टाइप करना है। अगर आपका मी वाई पे ही रन कर रहा है तो मी वाई टाइप करना है, तो मैं हाइपर टाइप करूँगा। ओके, अब टाइप करना है फास्ट बूट। ओके, उसके बाद रोम और इंटर कर देना है। जो पेज खुलेगा इसमें एक पहला पॉपुलर साइट है जो कि हमारा फर्मवेयर अपडेटर। इस पर आपको Xiaomi के जितने भी मॉडल है सभी के डिवाइस के लेटेस्ट सॉफ्टवेयर आपको मिल जाता है। अगर इस पर नहीं मिलता बाई चांस तो आप किसी और साइट पे जाकर विजिट कर सकते हो। तो सिंपल इस पे आना है, इसे ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे एक डिवाइस अलग अलग कंट्री में अलग अलग नाम से लॉन्च होता है अलग अलग रीजन में, तो वो सब कुछ यहाँ पे दिखेगा। तो आपका इंडिया का है तो इंडिया वाला DOWNLOAD करना है, चाइना का है चाइना का, ग्लोबल है तो ग्लोबल का। बट आप चाहो तो इस मैटर से एक रीजन से दूसरे रीजन के रोम को भी फ्लैश करके रीजन चेंज कर सकते हो। कहा ना कि मेथड एक रहेगा लेकिन टाइटल से कई सारे हो सकते हैं। तो ये पोको एफ फोर है जहाँ पे आप देखो E E A, Russia, Turkey, Taiwan, Indonesia, India, China, global वगैरह वगैरह है। तो आप इस एक डिवाइस के अंदर जो कि मेरे पास इंडिया है, आप इसमें इनमें से कोई सा भी है जो एक रोम इंस्टॉल कर सकते हो, क्योंकि सारे डिवाइस एक है, बस रीजन अलग है। तो रीजन चेंज होने की वजह से कुछ कुछ चीज़ें आपको चेंज देखने को मिल सकती है ओएस के अंदर। किसी का परफॉर्मेंस बेटर है, किसी के फीचर्स थोड़े बेटर हैं, किसी में लैग है तो किसी में बैटरी ज़्यादा है तो किसी में कुछ है, ऐसा कुछ कुछ हो सकता है और काफ़ी हद तक सिमिलर होता है। बट यहाँ पे हम क्या करेंगे, अपने stock ROM को ही फ्लैश करें, आप अपने हिसाब से कर लेना। और हाँ, जब भी आप पीसी से फ्लैश करते हो तो हमें ज़रूरत पड़ती है फास्ट बूट रोम की, जैसे कि यहाँ पे फास्ट बूट लिखा हुआ है ना, इसका रिकवरी यानी ओ टी ए अपडेट जो होता है वो, या टी डब्ल्यू फ्लैश करते हैं उसकी। तो हम यहाँ पे इंडिया वाले फाइल को सिलेक्ट करेंगे, ये रहा इंडिया, लेकिन यहाँ पे रिकवरी है तो दूसरा इंडिया पे आते हैं, ये रहा फास्ट बूट। ठीक है, यहाँ पे जो भी आपको चाहिए, आप लेटेस्ट वाला जो कि 1.0.6 रन करना है वो, या फिर कोई ओल्डर चाहिए तो यहाँ से आप प्रीवियस पे जाके ओल्डर भी निकाल सकते हो। तो इसका फास्ट बूट सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे आएंगे जो कि DOWNLOAD का बटन दिखाई दे रहा है रेड कलर का, डेट कब पब्लिश हुआ है वो भी दिखेगा, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही नेक्स्ट पेज ओपन होगा। यहाँ पे आपको दो दिखाई देगा, एक जिप फॉर्मेट में जो कि यहाँ पे रिकवरी है, देख सकते हो रिकवरी टाइप, और दूसरा यहाँ पे फास्ट बूट टाइप है जो कि टी जी जेड होता है, हमेशा टी जी जेड ही रहता है फास्ट बूट वाला रोम। अब यहाँ पे DOWNLOAD के अलग अलग मिरर दिए गए हैं, तो किसी में कम स्पीड होगा, किसी में फुल स्पीड होगा, तो सब पे क्लिक करके देख लेना कि किस वाले लिंक से आपका थोड़ा फास्ट DOWNLOAD हो रहा है। ओके, हमेशा फास्ट बूट के लिए टी जी जेड ही DOWNLOAD करना है, ये ध्यान रखना। और ये डिवाइस का कोड नेम भी मैच कर लेना। और इंडिया देखो यहाँ पे मैं इंडिया वाला यूज कर रहा हूँ इसलिए I N यहाँ पे लगा हुआ है, तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। इस पर क्लिक करके आपको DOWNLOAD कर लेना है, जो कि मैंने ऑलरेडी DOWNLOAD कर रखा है, मैं आपको दिखाता हूँ। ठीक है, और DOWNLOAD करने के बाद जो कि आपका जिप फॉर्मेट में होगा उसे आपको अनजिप करना है, जो कि ये रहा अनजिप मैंने किया है। कैसे, एक्सट्रैक्ट टू पे क्लिक करेंगे, सी ड्राइव को सेलेक्ट करेंगे, ओके पे क्लिक कर देंगे। सब कुछ मैंने यहाँ पे कर रखा है इसलिए यहाँ पे दिखा रहा है कि भाई आपका ऑलरेडी होया हुआ है, तो मैं बस एग्जांपल के रूप में शो कर रहा हूँ। तो यहाँ पे आप देखो ये रहा, जो कि मंच का है यानी पोको एफ फोर का, मार्वल यानी पोको एफ फाइव वगैरह का है और बाकी डिवाइसेज का। तो हमेशा सी ड्राइव में ही यहाँ पे आपको एक्सट्रैक्ट करना है, किसी अदर जगह पर नहीं। बहुत से लोग क्या करते हैं, डेस्कटॉप पे डाल देते हैं और कहते हैं भाई डेस्कटॉप तो सी ड्राइव में ही आता है तो उससे भी काम हो जाएगा। बट सम टाइम आपको दिक्कत आ सकती है, इसलिए आप चाहते हो कि कोई भी दिक्कत ना आए, वन टाइम में सारा काम हो जाए, तो सी ड्राइव सेलेक्ट करके अनजिप कर लेना, जैसे कि मैंने सी ड्राइव कर रखा है। अब आपको जरूरत पड़ेगी एक मी फ्लैश टूल की, तो उसे भी आप गूगल से सर्च करके DOWNLOAD कर सकते हो। ठीक है, मैंने सर्च किया मी फ्लैश टूल, यहाँ पे इसका साइट आ गया, इसे ओपन करेंगे। यहाँ पे आपको कई सारे वर्जन मिल जाएंगे, तो कभी कभी नए वर्जन में दिक्कत आती है तो आप पुराना भी ट्राई कर सकते हो। अलग अलग दिए गए हैं बहुत सारे यहाँ पे आपको मिल जाते हैं, जैसे कि ये रहा, तो इनमें से कोई भी एक DOWNLOAD कर लेना। मैंने DOWNLOAD कर रखा है। DOWNLOAD करने के बाद अनजिप करना, अनजिप करने के बाद उसमें एक फाइल दिखाई देगा मी फ्लैश के नाम से, उसे आपको ओपन करना है। मैं यहाँ पे ऑलरेडी कर रखा हूँ ये सारी चीज़ें, तो मैं डायरेक्ट फाइल को ओपन करूँगा जो कि कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। अब आपको सी ड्राइव ओपन करना है जहाँ पे आपने फाइल को अनजिप कर रखा है। जैसे कि ये रहा मेरे पास, ये है लेटेस्ट और एक ओल्डर। ओल्डर पे जाना है तो मैं ओल्ड सेलेक्ट करूँगा, नए पे जाना है तो मैं नया सेलेक्ट करूँगा। ये रहा, इसे मैं ओपन कर लूँगा। ओके, अब ऊपर जो बार दिखाई दे रहा है दिस पीसी लोकल, इस पर क्लिक करेंगे, राइट क्लिक करके इसे हम क्या करेंगे, कॉपी करेंगे। अब जो मैंने टूल ओपन किया है इसे मैं ओपन करूँगा। ओपन करने के बाद यहाँ पे जो सेलेक्ट का ऑप्शन है, यहाँ पे ऑलरेडी फर्स्ट टाइम कर रहे हो तो ब्लैंक रहेगा, अगर पहले यूज कर चुके हो तो यहाँ पे कुछ नाम रहेगा। इस पर हम क्या करेंगे, सिलेक्ट ऑल करेंगे और यहाँ पे जो मैंने कॉपी किया था उसे पेस्ट कर देंगे। आ चुका। अब यहाँ पे ध्यान देना है कि ये जो क्लीन ऑल एंड लॉक है, इसको अगर सेलेक्ट रखते हो तो इसमें आपका बूट लोडर लॉक हो जाएगा। और जब भी आप अपने डिवाइस का रीजन चेंज कर रहे हो तो ये कभी भी मत करना। अगर आप स्टॉक डिफ़ॉल्ट वाले रीजन पे ही जा रहे हो तब ये कर लेना। बट मैं कहूँगा कि आपने बड़े मेहनत से अनलॉक किया है तो रीलॉक क्यों करोगे, मत करो, बेटर है। बट आप करना चाहते हो तो इससे सेलेक्ट करके लॉक कर सकते हो। बट मैं सिर्फ क्लीन फ्लैश करना चाहता हूँ, यानी stock ROM पे ही जाना चाहता हूँ, तो मैं इसका यूज करूँगा। बट आपने अभी देखा कि मेरे फ़ोन में ऑलरेडी HyperOS का stock ROM ही डाला हुआ है, जो कि ओल्डर था, मैं अब नया डाल रहा हूँ। तो मैं यहाँ पे सेव यूजर डेटा का भी यूज कर सकता हूँ। ऐसे में हमारा ओ टी अपडेट के रूप में अपना फ़ोन अपडेट हो जाएगा और डेटा भी डिलीट नहीं होगा। यानी सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी, बट मैं क्लीन ऑल का ही यूज करूँगा। अब यहाँ पे क्या करना है, सिंपल आपको अपने फ़ोन को स्विच ऑफ कर लेना है। और इन सभी प्रोसेस को करने से पहले अपने फ़ोन को एक बार चार्ज जरूर कर लेना। करीब करीब आपका फ़ोन चार्ज होना चाहिए थर्टी फोर्टी फिफ्टी, जितना ज़्यादा हो उतना बेटर हो, फुल रहेगा तो और बेटर है, क्योंकि इन प्रोसेस में आपके फ़ोन की बैटरी थोड़ी ज़्यादा ड्रेन होती है। फ़ोन ऑफ हो जाने के बाद आपको power button and volume down को लॉन्ग प्रेस करना है एक साथ। जैसे आपका फ़ोन वाइब्रेट करेगा आपको वॉल्यूम आपको प्रेस किए रखना है, वॉल्यूम डाउन को लीव कर देना है, वॉल्यूम अप नहीं वॉल्यूम डाउन, ठीक है। यहाँ पे मैंने लीव किया, इसे होल्ड किया, अब यहाँ पे फास्ट बूट लोगो अपेयर हो गया। अब जो आपके फ़ोन के साथ चार्जर मिला होगा उसका जो डेटा केबल जो कि सही कंडीशन में होना चाहिए, काम करना चाहिए, उसे हम कनेक्ट कर देंगे। कनेक्ट कर दिया। और हाँ, एक साथ कई सारे डिवाइस कनेक्ट मत रखना अपने पीसी से, अदरवाइज फ्लैशिंग के टाइम में दिक्कत आएगी। ओके, और इसमें कोई भी इंटरनेट की ज़रूरत नहीं है, ये ऑफलाइन प्रोसेस है। तो अगर आपका इंटरनेट कनेक्शन है तो कोई दिक्कत नहीं है, नहीं है तो भी कोई दिक्कत नहीं है। अब एक बार रिफ्रेश पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आप देख सकते हो ये कोड के रूप में आपका डिवाइस शो कर देगा। दो तीन डिवाइस यहाँ पे शो कर रहे हैं, तो एक बार देख लेना कि आपका कोई एक्स्ट्रा डिवाइस कनेक्ट है या नहीं। और यहाँ पे डिटेक्ट नहीं भी कर रहा है, शो नहीं कर रहा, तो इस ड्राइवर पे क्लिक कर देना, यहाँ पे इस पर क्लिक कर देना। ये कुछ ही सेकेंड में आपके पीसी में आपके डिवाइस का सपोर्टेड ड्राइवर को इंस्टॉल कर देगा। उसके बाद यहाँ पे आप दोबारा रिफ्रेश करोगे तो डिटेक्ट हो जाएगा, ठीक है। ये प्रॉब्लम आती है तो सॉल्व कर लेना।
अब यहाँ पे डायरेक्ट फ्लैश पे क्लिक करेंगे, लेकिन इस पे क्लिक करने से पहले एक बार चेक कर लेंगे कि यहाँ पे मैंने लॉक पे तो नहीं ना क्लिक कर दिया है, तो नहीं किया है क्योंकि मुझे लॉक नहीं करना, तो मैं क्लीन ऑल पे ही रखूँगा और फ्लैश पे क्लिक कर दूंगा। अब इस प्रोसेस में हर एक डिवाइस का जो टाइमिंग है वो अलग-अलग होता है, किसी का फाइव मिनट, किसी का टेन मिनट, किसी का फिफ्टीन मिनट, किसी का थ्री मिनट भी। ये डिपेंड करता है डिवाइस के ऊपर और कौन सा पीसी यूज कर रहे हो। पीसी थोड़ा अच्छा कॉन्फ़िगरेशन का है तो थोड़ा जल्दी फाइल को फ्लैश कर देता है, काफ़ी स्लो है तो थोड़ा टाइम लेगा। तो ऐसे कई सारे फैक्टर पे ये डिपेंड करता है टाइमिंग। बस आपको वेट करना है जब तक कि आपका फ़ोन नॉर्मल ऑन नहीं होता इस लोगों से हट के, या फिर इस टूल पे सक्सेसफुल कंप्लीट लेके आपका फ़ोन नहीं होता ऑन। सम टाइम ये प्रोसेस चलता रहता है और हमारा फ़ोन ऑन हो जाता है, वो टूल के ऊपर भी फ़र्क पड़ता है। तो सब कुछ को इग्नोर करते हुए बस वेट करना है और आपके फ़ोन के ऑन होने का इंतज़ार करते रहना है। और ऐसे में ना ही डेटा को डिस्कनेक्ट करना है, ना आपको पीसी वगैरह को ऑफ करना है, तो ध्यान रखना है कुछ भी हिले डोले नहीं, बस अब इंतज़ार करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमारा 379 सेकेंड लगा है, हमारा फ़ोन अब ऑन हो रहा है, पोको का लोगो आ चुका है, यहाँ पे सक्सेसफुल भी आ चुका है टूल पे। अब टूल की ज़रूरत नहीं है, आप डिस्कनेक्ट कर सकते हो और भाई अपने फ़ोन को ऑन होने का वेट करो, सेटअप करो और यूज़ करो मज़े से। आपका फ़ोन यहाँ पे आ चुका है stock ROM पे। इस प्रोसेस को फॉलो करते हुए आप अपने फ़ोन का रीजन चेंज कर सकते हो। साथ ही साथ अगर आप कस्टम रोम यूज कर रहे हो तो बैक टू स्टॉक आ सकते हो, या फिर बूट लोडर रीलॉक करना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो। कोई भी किसी टाइप का इशू आ रहा है तो वो भी कर सकते हो इस प्रोसेस से ठीक, या फिर आपको अपने फ़ोन का ओएस डाउनग्रेड करना है तो वो भी यहाँ पे कर सकते हो। यानी एक प्रोसेस के हिसाब से आप अपने मर्जी के हिसाब से बस छोटा सा चेंज करो और यहाँ पे सब कुछ वही सेम फॉलो करके कर सकते हो। देखो यहाँ पे HyperOS का बूट एनिमेशन आ गया है, कुछ ही सेकंड में फ़ोन ऑन हो जाएगा, सेटअप करके मैं यूज कर पाऊंगा। तो I hope कि आपको ये समझ में आ गया होगा। अगर आप प्रो प्लेयर हो, पुराने खिलाड़ी हो, तो ये प्रोसेस तो आपको ऑलरेडी पता होगा, बट जो न्यू यूजर्स है जो कि यूट्यूब पे जाके सर्च करेंगे तो ये उनको स्पेशली काफ़ी ज़्यादा हेल्प करने वाला है। ऐसे ये प्रोसेस तो मैंने आपको पहले भी कई बार बताया और बहुत जगह आपने देखा होगा, प्रोसेस बस सेम है, बस एक रिफ्रेश सा वीडियो आ गया ये 2025 के अंदर, जो कि आपको पसंद आया तो ठीक है, नहीं पसंद आया तो क्या ही कर सकते हैं भाई, मेथड तो वही है, कोई नया तीस मार्खा वाला मेथड तो आया नहीं है, ठीक है। सो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। ओके, कोशिश करता हूँ कि यार मैं कंटिन्यू रह पाऊँ, बट लाइफ में भाई लफड़े इतने चल रहे हैं कि कुछ कहा ही नहीं जा सकता है कि क्या है कैसे है। चलो ठीक है।